भारत के आठ कुख्यात डकैत, जिनको आज भी नहीं भूले हैं लोग। लोगों के मन में भारत के कुख्यात डाकुओं के बारे में जानने की जिज्ञासा रहती है। हमारी रिसर्च टीम संबंध में एक रिपोर्ट तैयार की है। चंबल घाटी, मध्य प्रदेश का इतिहास ऐसे डाकुओं के नाम से भरा पड़ा है, जिन्होंने अपना सब कुछ खत्म होने के बाद तंग आकर हथियार उठाए। ये बात अलग है कि इनमें से अधिकतर का अंत ऐसे हुआ कि देखने वाले को ये समझ आ गया कि अपराध एक दलदल की तरह है, जहां इंसान एक बार फंसा तो फिर जिंदा वापस नहीं आ सकता। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे ही खूंखार डाकुओं के बारे में जिनके हाथों में बुरे हालातों ने थमा दी बंदूक और बना दिया डकैत। सुल्ताना। सुल्ताना डाकू यानी सुल्तान सिंह घुमंतु बंजारे भांतु समुदाय से ताल्लुक रखता था। सुल्ताना को 20वीं सदी का पहला सबसे ज्यादा चर्चित डकैत माना जाता है। साल 1901 में सुल्ताना का जन्म उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में हुआ। सुल्ताना ने ब्रिटिश हुकूमत की नाक में दम कर दिया था। वह खुद को मेवाड़ के राजा महाराणा प्रताप का वंशज बताता था। वह अपने घोड़े का नाम भी उसने चेतक रखा हुआ था। महान शिकारी और पर्यावरण संरक्षक जिम कॉर्बेट ने अपनी किताब माय इंडिया के सुल्ताना, इंडिया's रॉबिन हुड अध्याय में लिखा है कि सुल्ताना डाकू ने कभी किसी गरीब से एक कौड़ी भी नहीं लूटी। उर्दू के जासूसी उपन्यासकार और मशहूर पुलिस अधिकारी जफर उमर के अनुसार सुल्ताना बड़ा निडर होकर डकैती डालता था और हमेशा पहले से लोगों को सूचित कर देता था। सुल्ताना मुखबिरों के जरिए अमीर साहूकारों और जमींदारों की खबर लेकर डकैती की योजना बड़े ध्यान के साथ बनाता और हमेशा कामयाब लौटता। ये भी मशहूर है कि वो अपने विरोधियों और जिनकी वो हत्या करता उनके हाथ की तीन उंगलियां भी काट डालता था। सुल्ताना ने 400 साल पुराने नजीबाबाद, उत्तर प्रदेश में स्थित रुहेला नवाब नजीबुद्दौला के किले को कब्जा कर अपना ठिकाना बना लिया। सुल्ताना डाकू एक गरीब परिवार से ताल्लुक रखता था। वह अंग्रेजों के शोषण के कारण 17 साल की उम्र में डाकू बन गया। सुल्ताना की बहादुरी, दिलेरी व गरीबों की मदद से प्रभावित होकर एक युवा अंग्रेज महिला उससे प्यार करने लगी थी।
अंग्रेज पुलिस अफसर फ्रेडी यंग उनके 300 सैनिकों और 50 घुड़सवारों वाले दस्ते ने 14 दिसंबर 1923 को नजीबाबाद के जंगलों में जाल बिछाया और सुल्ताना को पकड़ लिया। सुल्ताना डाकू 7 जुलाई 1924 को फांसी के तख्ते पर लटका दिया गया। सुल्ताना डाकू पर बॉलीवुड, हॉलीवुड और लॉलीवुड में कई तरह की फिल्में बनाई गई हैं, जैसे हॉलीवुड में द लॉन्ग फिल्म, भारत में भी सुल्ताना डाकू पर फिल्म बन चुकी है। साथ ही सुजीत सराफ ने इस किरदार को रेखांकित करते हुए द कन्फेशन डाकू के नाम से एक उपन्यास भी लिखा था। मान सिंह आगरा जिले के खेड़ा गांव में 1896 में पैदा हुआ चंबल घाटी का कुख्यात डाकू मान सिंह राठौर अपने समय का सबसे खौफनाक रहा। साल 1928 में ब्राह्मणों और साहूकारों ने मान सिंह की जमीन पर कब्जा कर लिया था। पुलिस ने उसके दो फरार बेटों जसवंत सिंह और धनवान सिंह को मुठभेड़ में मार गिराया। मान सिंह ने बेटों की मौत का बदला लेने के लिए बेटों का एनकाउंटर करने वाले 32 पुलिसकर्मियों को मार डाला। साल 1955 तक मान सिंह पर एक सौ पचासी हत्या के मामले, 112 लूट के मामले दर्ज हो चुके थे। मान सिंह की गैंग में अस्थायी और स्थायी सदस्यों की संख्या 400 से भी ज्यादा थी। मान सिंह अमीरों के घर से लूटपाट कर गरीबों की झोली भरता था। उसके दिल में महिलाओं की काफी इज्जत थी। मेजर बब्बर सिंह थापा के नेतृत्व में पुलिस टीम में राज्य के भिंड जिले, मध्य प्रदेश में मान सिंह को जहर खिलाकर कर एनकाउंटर कर दिया। साल उन्नीस सौ चौरासी में आगरा जिले के खेड़ा राठौर गांव के लोगों ने मिलकर मान सिंह, उसकी पत्नी रुक्मणी देवी का एक मंदिर बनवाया व उसे मंदिर में जाकर भगवान की तरह पूजते हैं। मान सिंह की मौत के 16 साल बाद उस पर डाकू मान सिंह के नाम से फिल्म बनी। पान सिंह तोमर। पान सिंह तोमर एक भारतीय सैनिक, एथलीट और बागी था। पान सिंह का जन्म 1932 में भारत में ब्रिटिश राज के दौरान पोरसा के करीब भिडोसा के छोटे से शहर में ग्वालियर रियासत में एक हिंदू राजपूत परिवार में हुआ था। पान सिंह तोमर 1950 और 1960 के दशक में सात बार राष्ट्रीय स्टीपलचेज दौड़ में चैंपियन था। इसके बाद अफसरों के साथ खुद मिल्खा सिंह भी पान सिंह की तारीफ करने लगे थे। सेवानिवृत्ति होने के बाद जब वह अपने गांव पहुंचा तो जमीन के विवाद को लेकर पान सिंह ने चार हत्याएं कर दी, जिनके कारण वह डकैत बन गया और चंबल घाटी में दहशत फैला दी। वह पत्ते खेलने का काफी शौकीन था। वह गरीबों पर कभी जुल्म नहीं करता था और महिलाओं की इज्जत करना प्रमुख कर्तव्य था।
लोग उसे घाटी का शेर कहकर बुलाने लगे। साल 1981 तक पान सिंह ने 50 से ज्यादा अपहरण कर लिए थे। 1981 में पान सिंह ने छह लोगों को एक साथ मारा था, तब बी एस की 10 टुकड़ियां और एस टी की 15 टुकड़ियां पान सिंह के पीछे लगा दी गई। 1981 में पान सिंह को डी एस पी मा पी सिंह और 500 पुलिसकर्मियों के विशेष कार्य समूह ने मुठभेड़ में मध्य प्रदेश के भिंड जिले के एक गांव में मार गिराया। पान सिंह की मौत के 29 साल बाद यानी साल 2010 में उनके जीवन पर एक फिल्म बनी। झांसी से करीब 25 किलोमीटर दूर बबीना कस्बे में आज भी पान सिंह का परिवार रहता है। फूलन देवी। गरीब घर में पैदा हुई फूलन देवी की शादी 11 साल की उम्र में उनसे 30 साल बड़े आदमी से कर दी गई। उनका जन्म उन्नीस में उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव गोरहा का पूर्वा में एक मल्लाह के घर हुआ था। लेकिन उस पर इतना जुल्म ढाया गया कि वह पति को छोड़कर अपने साथियों के साथ अपराध की दुनिया में उतर गई। ठाकुरों के गैंग ने 18 साल की उम्र में फूलन को किडनैप कर बहमई गांव में तीन हफ्ते तक गैंगरेप किया। 1981 में फूलन देवी ने अपने साथ हुई ज्यादती का बदला लेते हुए 22 ठाकुरों को लाइन में खड़ा करके गोलियों से भून दिया था। इस घटना के बाद ही फूलन देवी का नाम बैंडिट क्वीन पड़ गया। इसके दो साल बाद उन्नीस सौ तिरासी में फूलन देवी ने पुलिस के सामने सरेंडर किया। उसके बाद उन पर 22 हत्या, 30 डकैती और 18 किडनैपिंग के मामलों में 11 साल की कैद हुई। जेल से बाहर आने के बाद फूलन ने उम्मेद सिंह से शादी रचाई। फूलन देवी बाद में सांसद बनी। शेर सिंह राणा ने उसकी 2001 में सांसद के रूप में उन्हें आवंटित आधिकारिक बंगले के द्वार पर गोली मारकर हत्या कर दी गई। लेखिका माला सेन ने फूलन देवी की जिंदगी पर bandit queen the true story Devi किताब लिखी थी, जिस पर साल उन्नीस सौ चौरानवे में शेखर कपूर ने फिल्म बैंडिट क्वीन बनाई। वीरप्पन। चंदन तस्कर के नाम से पहचाने जाने वाला कूच मुनिस्वामी वीरप्पा गौड़न उर्फ वीरप्पन डाकू तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल के करीब 6000 वर्ग किलोमीटर जंगली इलाके में दो दशक से ज्यादा तक दहशत फैला रखी थी। उन्नीस सौ बावन में जन्मे वीरप्पन के गांव गोपीनाथम, कर्नाटक के निवासी उसके गिरोह को भोजन तथा वस्त्र भी मुहैया कराते थे। उसे कर्नाटक संगीत काफी प्रिय था और वो एक धार्मिक आदमी था।
वह हाथीदांत की तस्करी, हाथियों के अवैध शिकार, पुलिस तथा वन्य अधिकारियों की हत्या व अपहरण के कई मामलों का भी अभियुक्त था। उसकी जीवनी लिखने वाले सुनाद रघुराम के अनुसार उसने 200 से अधिक हाथियों का शिकार नहीं किया होगा। कहते हैं, वह एक वन्य अधिकारी के सिर को धड़ से अलग कर उस अधिकारी की खोपड़ी के साथ फुटबॉल खेलने लगा। उसने उन्नीस सौ बानवे में पुलिस ऑफिसर समेत 21 लोगों की लैंडमाइन बिछाकर हत्या कर दी। वीरप्पन 2004 में तमिलनाडु सरकार की special task police Vijay Kumar के नेतृत्व में मुठभेड़ में मारा गया। उसकी इच्छा थी कि वो एक अनाथाश्रम खोले तथा राजनीति से जुड़े। उसे अपनी लंबी घनी मूछें बहुत पसंद थी। वह मां काली का बहुत भक्त था और कहा जाता है कि उसने एक काली मंदिर भी बनवाया था। हिंदी, तमिल तथा कन्नड़ की कई फिल्मों के किरदार वीरप्पन पर आधारित है। ददुआ। करीब तीन दशक तक डकैत शिव कुमार पटेल उर्फ ददुआ का तीन राज्यों उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान में आतंक था। उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले के देवकली गांव का रहने वाला ददुआ दबंगों द्वारा पिता की हत्या के कारण डाकू बन गया। ददुआ ने उगाही, लूट, डकैती और हत्या से लोगों में दहशत फैला रखी थी। ददुआ बीहड़ के आसपास बसे गांवों में आया जाया करता था और गांव वालों की पैसे से लेकर हर तरह की मदद करता था। उसको जानकारी मिली कि तेंदू पत्ता तोड़ने वाले मजदूरों को पूरे पैसे नहीं मिलते। उसने ठेकेदारों से कहकर सबकी मजदूरी बढ़वा दी। लोग उसके पास अपनी फरियाद लेकर जाने लगे। उसने कई गरीब बेटियों की शादी करवाई। 1986 में ददुआ ने रामू का पुरवा नामक गांव में मुखबिरी के शक में नौ लोगों के सीने में गोली उतार दी थी। ददुआ पर लगभग 400 मामले दर्ज थे, जिसमें 200 अपहरण, डकैती और 150 हत्या के मामले दर्ज हुए। बुंदेलखंड में कोई भी चुनाव होता तो बिना ददुआ के समर्थन के कोई नहीं जीत सकता था। ददुआ के 500 गांव के प्रधान थे जो लगभग 10 लोकसभा की सीटों पर प्रभाव रखते थे। उत्तर प्रदेश पुलिस और एसटीएफ ने मानिकपुर थाना क्षेत्र के आल्हा गांव के पास झालवाल में 22 जुलाई 2007 में ददुआ मार दिया गया। जनपद फतेहपुर के नरसिंहपुर कबरहा पुरवा में ददुआ का मंदिर बना हुआ, जिसमें ददुआ की पत्नी सहित मूर्ति लगी है।
ददुआ खुद खादी नहीं पहन पाए, लेकिन परिवार का राजनीतिक करियर सेट कर गए। निर्भय गुर्जर। वर्ष 1961 में उत्तर प्रदेश के औरैया जिले में जन्मा निर्भय गुर्जर मध्य प्रदेश की चंबल घाटी का आखिरी डकैत था। निर्भय अपने मामा के गांव गुरदासपुर में जमीन विवाद के चलते डाकू बन गया। तीस साल के आपराधिक जीवन में निर्भय के ऊपर यूपी और एमपी के विभिन्न जिलों में लूट, अपहरण, हत्या और डकैती के 200 से अधिक मामले दर्ज थे। निर्भय के गिरोह में 60 सदस्य थे। निर्भय अय्याश और रंगीन मिजाज था। बीहड़ में उसने अपने साथ अपहरण कर तीन महिलाओं नीलम गुप्ता, सरला जाटव और मुन्नी पांडे को रखा था। निर्भय का दत्तक पुत्र श्याम और उसकी पत्नी नीलम ने बगावत कर पुलिस को गिरोह के बारे में खुफिया जानकारियां दी, जिसके बाद कानपुर के तत्कालीन डीआईजी दलजीत चौधरी ने 2005 में निर्भय का खात्मा कर दिया। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के क्षेत्रीय निदेशक श्री के के मोहम्मद के अनुसार गुर्जर और उनके गिरोह ने मध्य प्रदेश के बटेश्वर हिंदू मंदिरों के जीर्णोद्धार के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को बहुत मदद की। सीमा परिहार। उत्तर प्रदेश के औरैया में में पैदा हुई सीमा परिहार जब तेरह साल की थी तब डकैत लाला राम ने उसके गांव से अगवा कर सीमा को डकैत बना दिया, निर्भय गुर्जर से शादी करा दी। निर्भय की अय्याशी के कारण सीमा ने उसे गैंग से बाहर कर खुद गैंग चलाने लगी। सीमा ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में लालाराम से शादी करने के बाद 1999 में एक लड़के को जन्म दिया। अपने 18 साल अपराधी जीवन में सीमा ने 70 लोगों की हत्या, 200 लोगों का अपहरण और 30 से ज्यादा घरों में डकैती डालने के बाद 2000 में यूपी पुलिस को आत्मसमर्पण कर राजनीति में उतर गई थी। सीमा की जिंदगी पर 2006 में वुंडेड नाम से एक फिल्म भी बनी थी, जिसमें उन्होंने ही लीड रोल निभाया था। सीमा परिहार को आप बिग बॉस 2010 में भी देख चुके हैं। सीमा परिहार को साल 2011 में राष्ट्रीय अपराध उन्मूलन समिति का अध्यक्ष भी बनाया गया था। इसके बाद सीमा परिहार बतौर सोशल वर्कर लगी। इसके साथ ही वो दिल्ली, मुंबई जैसे शहरों में फैशन शोज में कैटवॉक भी कर चुकी है। अब सीमा अपने 23 साल के बेटे के साथ सामान्य जिंदगी बिता रही है।
हमारा समाज आज भी इस बहस में उलझा हुआ है कि हथियार उठाने वाला शख्स अपराधी है या फिर वे लोग जिन्होंने ऐसे हालात पैदा किए जिनके कारण किसी को हथियार उठाने पड़े। वैसे तो परिस्थितियां कैसी भी हो जाएं, हिंसा का समर्थन नहीं होना चाहिए, मगर कई बार ऐसा भी होता है कि इंसान के सामने हथियार उठाने के अलावा और कोई रास्ता ही नहीं बचता। बीएनटी की खास पेशकश।